हेलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो टूटोरियल में हम कवर करेंगे ओटोमेटिड एक्स्टेंशन रिपोर्ट के बारे में फ्रेंड्स यह एक बहुत इंपोर्टेंट एक्स्टेंशन है जो हम AdWords एकाउंट में यूज करते हैं बट इसका exact use आप तभी कर सकते हैं जब आपने practically कोई campaign operate कर आओ या कोई project आपने run कर आओ तो आज मैं आपको कुछ live case studies दिखाऊंगा automated extension report पे और साथ में यह भी बताना चाऊंगा पहले ही आपको कि यह बहुत important extension है और extensions interviews में आपका यह question put up होता ही होता है कि आप सारे extensions के बारे में brief करिए कितने extensions पे आपने काम करा है कितना knowledge आपको extensions पे है तो automated extension report is also an important parameter जो आपको extensions में cover करना है live पे देखेंगे कुछ students ने मेरे यां execute कर रहा था तो आपको ज़्यादा better clarity आएगी और कोई doubt नहीं रहेगा नहीं तो मैं आपको dummy में भी इसको brief कर सकता था बट मैं better आपको live project पे आपको इसका case studies show करूगा पहले तो friends automated extension report है शायद आप में से कई लोहों को पता होगा कि यह automated extension है that means automatically जो भी extension Google create करेगा उसकी report आपको under this extension you will get अब यह automated Google ऐसा कौन से extension है जो Google खुझ से create करता है तो friends मैं आपको दो चीज़े बताना चाहूँगा पहले तो एक इसका मैं थोड़ा brief आपको यहाँ पर लिख देता हूँ फिर मैंने अपना एक back week अपना अगर आप देखे तो एक AdWords account एक open करा हूँ है इसमें हमने इसको use करा था और उसकी live case studies मैं इसके बाद आपको show करूँगा तो basically automated extension report मैंने आपको बताया कि जो extension Google automatically create करता है और यह जो automated extension होते हैं जो Google create करता है Google इनको create करता है dynamic search ad में तो मैं पहले आपको बताना चाहूँगा dynamic search ads का यह part है dynamic search ads जब भी आप create करते हैं whenever you will create आपकी जो extensions होते हैं उसमें आपको manually extensions create नहीं करने होते dynamic search ad में short में इसको DA से भी आप बोल सकतें interview के सबसे बहुत important यह मतलब type of ad है जो आपको cover करना है तो dynamic search ad में जब आप कोई भी advertisement बनाते हैं Google automatically extensions आपके create करता है और उन extensions पे जब हिट होता है जब भी कोई click करेगा तो dynamic search ad में किस extension पे click होगा तो वो होता है आपका side link जैसे side link Google खुझ से create करता है side link पे जैसे ही जितने भी user आपके advertisement पे click करेंगे तो उसकी report आपको automated extension report में Google provide करता है side link भी Google खुझ से create करता है अगर आपको थोड़ा idea हो dynamic search ad कैसे functioning होता है क्योंकि आप सोच रहे होंगे जो first time देख रहे हैं जिनको नहीं पता dynamic search ad का कि यह कैसे work करता है तो friends थोड़ा brief कर देता हूँ अगर आप YouTube पे जाते हैं इसका मैंने एक video public करा हुआ है थोड़ा आप देख लीजीगा और clarity आपको आजेगी अगर आप public में जाते हैं और यहाँ पे आप अगर चेक करते हैं dynamic search ads tutorial अगर आप यह search करते हैं यहाँ पे तो आपको मेरे एक video public में already मिल जाएगा which isn't top only आप यह देख सकते हैं टॉप में ही मेरे video आ रहा है this is my channel अगर आप click करके कोई first time देख रहा है तो channel पे भी जा सकता है channel पे मैंने कई सारी videos अपनी adwords की update करिए as well as facebook की तो काफी better आपको इसमें मिलेंगी चीज़ें जो advanced level पे आप यूज कर सकते हैं और जो भी topic मैंने share करा है मैंने try करा है कि best to best आपको उसमें deliver कर सको तो यह तो एक idea उनके लिए था जो first time यूज कर रहें तो this is the campaign मैं आपके सामने campaign मैंने open कर रहा है मैं थोड़ा zoom कर दिया मैंने देखिए यह मैं automated extension report में हूँ जो automated extension report है इसमें google ने मेरे को दो reports प्रोवाइड करी है automated extension report में एक प्रोवाइड करी है social extension जिस पर मेरे 946 क्लिक हो है और 53,000 something we have already spent dynamic remarketing sorry dynamic sideling एक extension google ने automatically यहाँ पर report दी भी है जिसमें 7 hits हो है 7 click हो है मेरे और मेरी costing 523 इसमें exhaust हो है जो मैंने spend कर रहा है तो friends यह जो दो reports है google ने automated extension report में दिया है अगर किसी ने dynamic search add use ही नहीं कर रहा है तो उसको automatic extension report में कोई run भी कर रहा है तो कभी कोई report नहीं आएगी यह report automated extension तभी काम करती है जब dynamic search add का feature आप use करते हैं और dynamic search add में google automatically आपके dynamic sideling create करता है आपको extension में जाके कुछ नहीं करना automatically वो create करता है और mostly अगर कोई run कर रहा है या किसने देखा हो तो मेरी बात से agree करेगा कि dynamic sideling हमेशा एक ही होता है एक single line होता है थोड़े उसकी character limit जादा होती है और वो एक ही sideling create करता है which we call dynamic sideling जो की वो आपका dynamic search add में create करता है फ्रेंड्स एक चीज़ और यह तो दो report आप देख रहे हैं अब आप बोलेंगे social extension क्या है मैंने आपको उसके बारे में भी नौलेज देखता है कि previous कैसे काम करते थे आप AdWords में और current updates के recording आप कैसे काम कर रहें AdWords में तो just to inform you एक brief आपको देना चाहता हूं कि social extension यह हम पहले यूज करते थे last year हमने यूज करा था last year यह बंद हो गया social extension social extension I mean to say google plus page google plus page हम अपने जो है add में text add में connect कर देते थे ताकि हम followers दिखा सके की google plus में हमारे कितने followers है वो update last year आया था वो बंद हो गया आपका December के recording शायद वो update आया था last to last year तो वो बंद हो गया बड़ जस्ट आपको एक brief करना चाहरा हूं कि पहले इसमें जो report दिखा रहा है social extension की हमने वो भी run करा था students में जो मेरे आया trainings में campaigning बनाई थी जो काम सीख रहे थे तो उन्होंने जो social extension google plus page followers लगाये थे उस link पे क्लिक करक जितने लोग मेरे followers page पे गए google plus के उनकी reports उनके hits की costing वो यहां automated में दिखा रहा है बट अगर अभी कोई recently last year से अभी कोई campaigning run कर रहा है तो उसको social extension की report नहीं आएगी उसको सरफ dynamic side link की ही report आएगी तो friends यह मैं आपको बताना चाहरा था कि automated extension report automatically report create करता है उन extensions के लिए जो google न automatically generate करे हैं create करे हैं और वो सरिफ dynamic search add में ही automated extension create करता है तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा यही मैं आपसे इस tutorial में share करना चाहरा था important extension है बट अगर आपने use नहीं करा है खुद से self study कर रहे हैं तो आपको इसका पता नहीं चलता है इसलिए मैंने live में आपको दिखा दिया ताकि कोई cross questioning करता है आपसे तो आप confident होके इस extension के बारे में brief कर सकते हैं that's why I have shown you on the live project only तो friends यही था इस tutorial में आपसे बताना चाहरा था बाकी Google ने भी एक नहीं update और अभी करा है जो है कि आपका affiliate location extension this is again also very important extension यह आपका affiliates के लिए use होगा कि आपको कैसे उसको use का मैं आगी भ एक बार practically execute कर ले trainings में मेरे students जो report आईगी then better अगर मैं आपसे share करूँ तो वो ज्यादा better result आपको clear होगा तो friends नहीं में आपको बताना चाहरा था एक चीज़ और एक report और आई है एक extension और रहा है message extension this is very important मैं use करना हूँ सभी clients के project में बहुत अच्छा उटका मारा है जो मुझ search करते है राहूल बेस तो यहाँ पर आपको already मेरे channel पर यह जो मेरे 63 videos दिखा रहा है अगर आप link पर click करते हैं तो channel है तो इसमें top में ही आपको video मिल जाएगा AdWords message extension यह मैंने live project पर ही share कर रहा है जैसे मैंने आपको यह वाला extension share कर रहा है तो मैं आपसे ही request करूँ अगर advanced level पर तो he can contact me this is my website ppcexpertclasses.com आप महा से मैं details लेके मुझे contact कर सकते है thank you so much for your time have a good day thank you